Hello frnd, kaise ho aap sab log। स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर। आज की मेरी यह video आपके लिए सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट होने वाली है, क्योंकि अब जितने भी ईपीएस मेंबर हैं और जो भी पीएफ से अभी भी पेंशन ले रहे हैं तो उनके लिए एक बहुत ही बड़ी Good News है, जिसमें सारे ईपीएस मेंबर अब खुश होने वाले हैं। जी हाँ फ्रेंड, इसलिए video को बिल्कुल भी स्किप ना करें और video को एंड तक ज़रूर देखें। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और साथ में बेल आइकॉन, जिससे आपको आगे भी इसी तरह की नई नई video देखने को मिलती रहे। फ्रेंड, जितने भी ईपीएस पेंशन भोगी है उनके लिए 1 जनवरी 2025 से नया नियम लागू कर दिया है और इसके लिए एक नई प्रेस रिलीज़ भी जारी की है। देखिए फ्रेंड, प्रेस रिलीज़ हमारे सामने है जो कि श्रम और रोज़गार मंत्रालय की तरफ से जारी की गई है। यहाँ पर लिखा हुआ है, ईपीएस पेंशन भोगियों को 1 जनवरी 2025 से भारत में कहीं भी किसी भी बैंक और किसी भी शाखा से पेंशन मिलेगी। उसके बाद यहाँ लिखा हुआ है, केंद्रीय मंत्री डॉक्टर मनसुख मांडविया ने ईपीएस उन्नीस सौ पचानवे के तहत पेंशन के लिए केंद्रीयकृत पेंशन भुगतान प्रणाली सीपीपीएस को मंजूरी दी। इससे 78 लाख से अधिक ईपीएस पेंशन भोगियों को लाभ होगा। अगले चरण में आधार आधारित भुगतान प्रणाली एबीपीएस में बदलाव किया। उसके बाद यहाँ नीचे मैं आपको एक बार यह पूरी प्रेस रिलीज रीड करके बता देता हूँ, ज़्यादा लंबी नहीं है। उसके बाद यहाँ पर लिखा हुआ है, केंद्रीय श्रम और रोजगार मंत्री और ईपीएफ के केंद्रीय न्यासी बोर्ड के अध्यक्ष डॉक्टर मनसुख मांडविया ने कर्मचारी पेंशन योजना उन्नीस सौ पचानवे के लिए केंद्रीकृत पेंशन भुगतान प्रणाली सीपीपीएस के प्रस्ताव को मंजूरी दे दी है। राष्ट्रीय स्तर की केंद्रीकृत प्रणाली सीपीपीएस की स्थापना प्रमुख बदलाव का प्रतीक है। इससे पूरे भारत में किसी भी बैंक, किसी भी शाखा के जरिए पेंशन पाना संभव हो जाएगा। ऐसे ऐतिहासिक निर्णय के बारे में बताते हुए केंद्रीय मंत्री डॉक्टर मनसुख मांडविया ने कहा, केंद्रीकृत पेंशन भुगतान प्रणाली सीपीपीएस की मंजूरी epfo के आधुनिकीकरण में एक महत्वपूर्ण मील का पत्थर है। पेंशन भोगियों को देश में कहीं भी किसी भी बैंक, किसी भी शाखा से अपनी पेंशन प्राप्त करने में सक्षम बनाने वाली यह पहल पेंशन भोगियों के सामने आने वाली लंबे समय से चली आ रही चुनौतियों का समाधान करेगी और एक निर्बाध तथा कुशल संवितरण तंत्र सुनिश्चित करेगी।
यह EPFO को अपने सदस्य और पेंशन भोगियों की ज़रूरतों को बेहतर ढंग से पूरा करने के लिए प्रतिबद्ध एक अधिक मजबूत, उत्तरदायी और तकनीक सक्षम संगठन में बदलने के हमारे चल रहे प्रयासों में एक महत्वपूर्ण कदम है। केंद्रीकृत पेंशन भुगतान प्रणाली से EPFO के 78 लाख से अधिक ईपीएस पेंशन भोगियों को लाभ होने की उम्मीद है। उन्नत आईटी और बैंकिंग प्रौद्योगिकियों का उपयोग करके यह पेंशन भोगियों के लिए अधिक कुशल, निर्बाध और उपयोगकर्ता के लिए अनुकूल अनुभव प्रदान करेगा। सीपीपीएस पेंशन भुगतान आदेश पीपीओ और एक कार्यालय से दूसरे कार्यालय में स्थानांतरित करने की आवश्यकता के बिना पूरे भारत में पेंशन का वितरण सुनिश्चित करेगा। भले ही पेंशन भोगी अपना स्थान बदल देता हो या अपना बैंक या शाखा, या उन पेंशन भोगियों के लिए बड़ी राहत होगी जो सेवानिवृत्ति के बाद अपने गृहनगर चले जाते हैं। यह सुविधा 1 जनवरी 2025 से EPFO के चल रहे आईटीआई आधुनिकीकरण project centralise ITI enabled system CITS 2.01 के हिस्से के रूप में लॉन्च की जाएगी। अगले चरण में सीपीपीएस आधार आधारित भुगतान प्रणाली एबीपीएस में एक सुचारू परिवर्तन करेगा। सीपीपीएस मौजूदा पेंशन संवितरण प्रणाली से एक आदर्श बदलाव है जो विकेंद्रीकृत है। इसमें EPFO का प्रत्येक क्षेत्रीय क्षेत्रीय कार्यालय केवल तीन चार बैंकों के साथ अलग अलग समझौते रखता है। पेंशन भोगियों को पेंशन शुरू होने के समय किसी भी सत्यापन के लिए शाखा में जाने की आवश्यकता नहीं होगी और पेंशन जारी होने पर तुरंत खाते में जमा कर दी जाएगी। इसके अलावा EPFO की उम्मीद है कि नई प्रणाली में जाने के बाद पेंशन वितरण की लागत में उल्लेखनीय कमी आएगी। तो फ्रेंड, अब आप अच्छे से समझ गए होंगे कि इसमें अब सभी EPS 95 पेंशनरों को इसका फ़ायदा होने वाला है। अभी तक क्या होता था कि EPFO ने सिर्फ छः सात बैंक ही रखे थे जिसमें EPS 95 मेंबर पेंशन लेते थे। अब उनको बहुत परेशानी होती थी क्योंकि बहुत से मेंबरों के आसपास जो EPFO ने बैंक के नाम दे रखे हैं और ब्रांच दे रखी है वो उनके आसपास नहीं होती थी, जिसके लिए उन्हें दूर जाके अपना अकाउंट खुलवाना पड़ता था या फिर पेंशन लेने होती थी, जिससे मेंबर बहुत परेशान होते थे। लेकिन अब आप चाहे कहीं भी रहते हो, शहर या गांव में, और जो भी आपके घर के आसपास बैंक होगा उसमें अब आप आसानी से अपनी पीएफ की पेंशन ले सकते हैं। इससे अठहत्तर लाख से भी ज़्यादा EPS 95 पेंशन भोगियों को फ़ायदा मिलने वाला है। तो फ्रेंड, ये गुड न्यूज़ जितने भी EPS 95 के तहत जो पेंशन भोगी है और पीएफ से अपनी पेंशन ले रहे हैं, ये उन सभी के लिए थी।